Hello dear friends, welcome to Exam Guru ji. आज हम आपके लिए नेक्स्ट मॉक टेस्ट लेके आए हैं। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सो देखिए, सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछा गया है कि which of the following forces should be consider for the design of structure in area of seismic activity के लिए। जो एरिया है हमारे पास वो क्या है, सिस्मिक वाला एरिया है, तो वहाँ पर जो फोर्सेस आपको कंसीडर करनी पड़ती है जब भी आप उस स्ट्रक्चर को डिज़ाइन करते हैं तो वो कौन सी फोर्सेस होती है। सिस्मिक है, आपको पता है कि सिस्मिक के लिए अर्थक्वेक फोर्सेस जो होती है वही हमें कंसीडर करनी पड़ेगी। ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, minimum elongation of mild steel and H Y S T bar कितनी होती है। अगर आप माइल्ड स्टील की बात करेंगे इलोंगेशन की तो वो होती है 23%। अगर आप H Y S T bar की बात करेंगे तो वो 14.5% होती है। तेईस पाँच कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन बी में दिया गया है। ये हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप स्टील की टेंसाइल स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो वो होती है बत्तालीस से लेकर चौवन के जी पर एम एम स्क्वायर होती है, यानी कि एक एम एम जो होता है उसमें बत्तालीस से चौवन जो होती है वो के जी की टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है स्टील में। अगला क्वेश्चन देखिए, roller steel tube are refer by their. Roller steel tube जो होती है वो रेफर की जाती है बाय there, किसके द्वारा, आउटर डिमेंशन जो होती है यहाँ पर, इनके आउटर डायमीटर जो होता है उसके द्वारा ही की जाती है। वैसे यहाँ पे आउटर डायमीटर ही दिया, लेकिन जो थिकनेस होती है इसकी, इसके द्वारा भी रेफर की जाती है। तो यहाँ पे आउटर में हमारा आंसर यही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, carbon content of mild steel is, carbon content जो होता है माइल्ड स्टील का वो कितना होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वेरी होता है, हाई होता है, मीडियम या फिर लो या फिर हाई, क्या होता है। माइल्ड स्टील की अगर आप बात करेंगे तो माइल्ड स्टील का लो होता है भाई। माइल्ड स्टील का कार्बन कंटेंट जो होता है वो बहुत ही लो होता है। अगर हमारा कार्बन कंटेंट जो होता है वो बढ़ेगा तो हमारी डक्टिलिटी जो होती है वो कम होती है। कॉमन क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार ये पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, steel is obtained by adding small quantity of dash to iron. यहाँ पे डैश है भाई, देखिए स्पेस हमने थोड़ा सा बढ़ दिया लेकिन ऐसे डैश नहीं लगा पाए हैं। तो steel is obtain by adding small quantity of dash to iron, क्या आप ऐड करते हैं, कॉपर, कार्बन या फिर एल्यूमिनियम या फिर सिलिका, क्या हम उसमें ऐड करते हैं। कॉमन क्वेश्चन है, बी ऑप्शन हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। कार्बन हम उसमें ऐड करते हैं स्मॉल क्वांटिटी ऑफ।
अगला देखिए, density of aluminium compare to steel is, density जो होती है एल्यूमिना की कंपेयर टू स्टील वो कितनी होती है? टू एक्स होती है, यानी कि डबल होती है, फिर एक चौथाई होती है, एक तिहाई या एक हाफ होती है, कितनी होती है? सबसे पहले आपको स्टील की डेंसिटी पता होनी चाहिए कितनी होती है स्टील की डेंसिटी। अगर आप केजी में बात करेंगे तो सेवन एट फाइव जीरो होती है केजी पर मीटर स्क्वायर। अगर आप ग्राम में बात करेंगे तो seven point eight gram पर सेंटीमीटर क्यूब में होती है। ऐसे ही अगर आप एल्यूमिनियम की बात करेंगे, एल्यूमिनियम जो होता है उसकी डेंसिटी की बात करेंगे तो two point seven gram पर सेंटीमीटर क्यूब होती है। अगर आप केजी में बात करेंगे तो सत्ताईस दस केजी पर मीटर क्यूब होती है। तो ये इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे स्टील की भी क्यूबिक में ही होती है। सो ये डेंसिटी मैंने आपको ग्राम में भी बता दी और केजी में भी बता दी है। अब यहाँ पे इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे कि भाई कितनी होती है density of aluminium compare to steel is. Comparison करेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पे एल्यूमिनियम की लिखेंगे और बटे में स्टील की लिखेंगे। तो टू पॉइंट सेवन बटे सेवन पॉइंट एट, तो कितना आएगा वन टू पॉइंट एट नाइन इतना आएगा, यानी कि एक बटे हम तीन लिख सकते हैं, यानी कि एक तिहाई। ऑप्शन ये हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। वन थर्ड एल्यूमिनियम की डेंसिटी होगी स्टील के कंपैरिजन में। तो सबसे पहले आपको एक डेंसिटी पता होनी चाहिए कि भाई कितनी उसकी डेंसिटी है। अगला क्वेश्चन देखिए, full form of I S L B is Indian standard, ये क्या होता है, एल बी क्या होता है? Indian standard light B for beam. तो कहाँ पे देखिए Indian standard light beam, option B हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए तो four A structural element in structural steel, which of the following is a limit state of strength, which of the following is a limit state of strength, कौन सा होता है? ड्यूरेबिलिटी, टॉर्जन, डिफ्लेक्शन या फिर फायर, क्या होता है उसके लिए? सो वो होता है टॉर्जनल। बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा, टॉर्जनल होता है भाई, torsional. Very very important question exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो, एक हमारे पास होता है लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स या फिर लिमिट स्टेट ऑफ स्ट्रेंथ, एक होता है लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी। आपने पढ़ा होगा कभी ना कभी भाई serviceability and limit state of collapse या फिर लिमिट स्टेट ऑफ स्ट्रेंथ, यहाँ पे स्ट्रेंथ के बारे में पूछा गया है, इसको आप कोलैप्स जो होता है वो भी बोल सकते हैं। तो इसमें जो यूज़ किए जाते हैं ये यानी कि लिमिट स्टेट ऑफ स्ट्रेंथ जो यूज़ की जाती है वो फ्लेक्जर के लिए यूज़ की जाती है, कंप्रेशन के लिए, शेयर के लिए, टोर्जनल यहाँ पे दिया गया है ओवर टर्निंग जो होती है उसके लिए, स्लाइडिंग जो होती है उसके लिए, एंड बकलिंग जो होती है उसके लिए, and last one is fatigue, इसके लिए यूज की जाती है। अगर आप लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी की बात करेंगे तो इसका जो यूजेस होता है फॉर डिफ्लेक्शन के लिए होता है, ड्यूरेबिलिटी के लिए होता है, वाइब्रेशन के लिए होता है, लीकेज होता है एंड लॉस ऑफ ड्यूरेबिलिटी के लिए होता है। सो इसलिए हमारा ये आंसर बन जाएगा लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स के लिए। अब यहाँ पे नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया हमसे कि मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी फॉर किसके लिए, जिंक के लिए। स्ट्रक्चरल स्टील को हमें पता है कि भाई उसकी कितनी, अ, होती है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, लेकिन यहाँ पर आपको जिंक की भी पता होनी चाहिए कि भाई इसकी कितनी होती है। सो, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जो होती है इसको आप जी से डिनोट करते हैं। अगर जिंक की अगर आप बात करेंगे तो zero point forty three into ten raise to power five newton per M M square ये होती है। अब देखिए यहाँ पे कौन सा ऑप्शन दिया गया है। वैसे ये जैसा यहाँ पे मैंने बताया वो ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है, लेकिन near by option is the C answer हो जाएगा, लेकिन एग्जैक्ट वैल्यू ये होती है भाई, ये आप याद कर लीजिए। अगर आप स्ट्रक्चरल स्टील की बात करेंगे तो स्ट्रक्चरल स्टील की जो होती है वो ये होती है point seven six nine into ten raise to power five newton per M M square, ये स्ट्रक्चरल स्टील की होती है भाई। लेकिन जिंक की पूछे तो हम इसको आंसर मानेंगे बिल्कुल सही। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। अगला देखिए, the order of elongation which a specimen of mild steel undergoes before fracture is. So जो माइल्ड स्टील होता है वो ऑर्डर ऑफ इलोंगेशन जो होता है बिफोर, uh, फ्रैक्चर के लिए वो होता है टेन परसेंट। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के आंसर हो जाएगा। अगर माइल्ड स्टील की आप फ्रैक्चर स्ट्रेंथ जो होती है इसकी बात करेंगे तो वो दो सौ पचास से लेकर तीन सौ न्यूटन पर एम एम स्क्वायर की फ्रैक्चर स्ट्रेंथ होती है। यील्ड स्ट्रेंथ की बात करेंगे माइल्ड स्टील की तो दो सौ तीस से लेकर दो सौ पचास होती है। मोस्ट आंसर यही होता है, दो सौ तीस ही होता है। सो ऑप्शन ये होगा। अगर आप इसके, अ, प्रोपोर्शनल लिमिट जो होती है माइल्ड स्टील की उसकी बात करेंगे तो एक सौ नब्बे से लेकर दो सौ बीस न्यूटन पर एम एम स्क्वायर इसकी प्रोपोर्शनल लिमिट होती है भाई। तो ये जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिए, याद कर लीजिए जैसे भी करना है। नेक्स्ट वन देखिए, how are the most commonly produce and use structural element in frames, floors, beams etcetera with high moment of inertia about X axis the design, uh, designated. So वो होता है इंडियन स्टैंडर्ड का मीडियम सेक्शन जो होता है वो होता है Indian standard medium section. Option B हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा।
तो ये जो सेक्शन होता है इंडियन स्टैंडर्ड का मीडियम जो बीम होता है ये आप स्ट्रक्चरल एलिमेंट के लिए यूज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है फ्रेम के लिए, फ्लोर के लिए एंड बीम्स जो होता है, इन सभी कंडीशन में आप यूज कर सकते हैं। एंड इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत हाई रहता है, कहाँ पर अबाउट एक्स एक्सिस जो होता है वहाँ पर इसका हाई रहता है, इसलिए यही हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which one of the following is the load factor. Load factor कौन सा होता है भाई? सो लोड फैक्टर जो होता है वो होता है it is a ratio of failure load to working load का जो रेशियो होता है वो लोड फैक्टर होता है। तो यहाँ पे जो दिया गया ऑप्शन बी में दिया गया है failure load to working load, या लोड फैक्टर जो होता है इसका एक और डेफिनेशन होती है जो होती है ultimate collapse load over working load. Ultimate collapse load जो होता है, कोलैप्स फेलियर एक ही बात है, कंफ्यूज नहीं होना है भाई। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, अकॉर्डिंग टू हमारे इस आई एस कोड के according which of the following is the not a limit state of serviceability. अभी मैंने आपको पीछे बताया था कि वह लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी के लिए कौन-कौन से यूजेस किए जाते हैं। So limit state of serviceability के लिए तीन चार ही की यूज की जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो इस क्वेश्चन के लिए हमारा आंसर रहेगा वो कौन सा रहेगा ये आपको पता होना चाहिए। तो वो fatigue fracture due to fatigue जो होता है ये यूज नहीं होता है, बाकी वाइब्रेशन होती है, कोरोजन भी होता है, फायर भी होती है, डिफ्लेक्शन भी होती है। वाइब्रेशन तो मैंने आपको पीछे बताया था। ड्यूरेबिलिटी जो होती है वो भी यूज़ होती है। तो सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्वेश्चन देखिए, fatigue will not be problem if the number of cycle is less than. Fatigue जो होती है not a problem if the number of cycle जो होते हैं is less than, number of cycle जो होते हैं वो किस वैल्यू से लेस देन नहीं, लेस देन होते हैं, तो एक लाख से लेस देन होते हैं, तो एक लाख यहाँ पे ये दिया गया, ऑप्शन डी में दिया गया है। अगला देखिए, partially safety factor for material with respect to resistance of weld connection with shop fabrication is, weld condition के लिए one point two five, one point two five, option C हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई ultimate tensile in steel is in the range of, ultimate tensile जो होती है वो कितनी होती है?
जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए भाई, और जिस, अ, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। जो अल्टीमेट टेंसाइल होती है स्टील में वो होती है पॉइंट बारह से लेकर पॉइंट ट्वेंटी तक होती है। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which is the purest form of iron. Iron की प्योरेस्ट फॉर्म जो होती है वो कौन सी होती है? सो वो होती है रोट आयरन। रोट आयरन जो होता है इसमें कार्बन कंटेंट बहुत कम होता है, वो पॉइंट वन परसेंट से कम होता है। कई जगह आपको पॉइंट पंद्रह भी देखने को मिलेगा। तो ये आयरन की प्योरेस्ट फॉर्म होती है रोट आयरन। अगला देखिए, which one of the following statement is correct in respect of mild steel. Mild steel के रिस्पेक्ट में यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट सही बताई गई है? सो जो माइल्ड स्टील होता है उसको आप इजीली फॉग एंड वेल्ड कर सकते हैं। इसके और भी कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि ये, अ, चीप रेट में आपको मिल जाती है अगर आप हाई कार्बन स्टील से इसको कंपैरिजन करें। एंड इसमें कार्बन कंटेंट भी हाई नहीं होता है, लो होता है। एंड ये टफ नहीं होती है, ये थोड़ी कम ही टफ होती है जो हाई कार्बन स्टील होता है। एंड ये लेस इलास्टिक होती है हाई कार्बन स्टील के मुकाबले। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको पता होने जो है बहुत ही ज़रूरी है। एंड माइल्ड स्टील जो होती है वो ईजिली जो होता है हीट ट्रीटमेंट जो होती है उसमें नहीं जाती है, ईजिली नहीं जा सकती है, can not successfully undergo heat treatment. अगर आप उसको जो हाई कार्बन होता है उसकी बात करेंगे तो वो सक्सेसफुली, अ, हीट के, अ, संपर्क में आ जाता है। सो इसलिए डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, yield strength of H Y S T and C T D bar. अब ये क्या होता है, मैंने आपको पिछली, पिछली वीडियो में बताया था कोल्ड ट्विस्टेड बार। तो इसका जो होता है वो चार सौ पंद्रह न्यू-, एम पी ए होता है, यानी कि चार सौ पंद्रह न्यूटन पर एम एम स्क्वायर इसका यील्ड स्ट्रेंथ होता है। अगला देखिए, अकॉर्डिंग टू हमारे इस I S code के अकॉर्डिंग क्या पूछ रहा है, in limit state of design of structural, uh, steel structure the limit state of strength does not include. भाई क्या इंक्लूड नहीं होता है, ये क्वेश्चन देखिए बार बार ऐसे ही क्वेश्चन जो है पूछ रहा है ये। तो उसमें जो कोरोजन एंड ड्यूरेबिलिटी जो होती है ये, अम, इंक्लूड नहीं होते हैं। बाकी फ्रैक्चर देखिए, फटीग जो होता है, ओवर टर्निंग स्टेबिलिटी, रप्चर, ये सब इंक्लूड होता है और इसलिए सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा, ये इंक्लूड नहीं होता है। अगले देखिए, which of the following, uh, gradient exert maximum influence on properties of steel. So वो होता है कार्बन।
कार्बन, आपको पता है कि कार्बन से कितनी सारी प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है। कार्बन इंक्रीज होगा, हार्डनेस बढ़ेगी, स्ट्रेंथ बढ़ेगी, एंड ये, अम, जो हार्डन होता है, हार्डन की प्रॉपर्टी होती है उसको भी ये इम्प्रूव करता है। आल्सो जो ब्रिटलनेस होती है उसको भी ये इंक्रीज़ करता है। लेकिन एक प्रॉपर्टी होती है जिसको आप डक्टिलिटी बोलते हैं, वो कम हो जाती है, इसलिए यही इन्फ्लुएंस करता है, आगे पीछे करता है। अगले देखिए, which of the following type of roller steel section is more suitable to be used as, uh, beam column की तरह। सो वो होता है इंडियन स्टैंडर्ड का, uh, हैवी बीम जो होता है, Indian standard heavy beam, C हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। अगले देखिए, fire resistance level of steel structural is specified in term of, किस टर्म में? In the term of time. D हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, the main advantage of a steel, uh, member, यहाँ पर मेंबर होना था, इज स्टील मेंबर के क्या मेन एडवांटेज होता है भाई? हाई स्ट्रेंथ होती है इसकी, गैस एंड वाटर टाइटनेस होता है, लॉन्ग लाइफ चलती है, all option are correct. Common question है, कई बार सॉल्व हो चुका है। अगले देखिए, bulk density of steel is, कितनी होती है बल्क डेंसिटी जो होती है स्टील की? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई, कॉमन क्वेश्चन है, 7850। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का, the most efficient and economic section used as a beam is, steel beam की तरह, तो वो कौन सा होता है? आई सेक्शन ही होता है, इसलिए ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे most expected question, uh, from steel structure से नेक्स्ट पार्ट में। ये आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।